प्रिथवी से जुड़ी 10 बातें आप नहीं जानते होंगे प्रिथवी, हमारी प्रिथवी, हमारा घर इस असीम रहमान में हमारा एक मात्र पता हम इनसान इस प्रिथवी के रहस्यों को जानने की कोशिश में लगे हुए है ये नीलग रहे अपने गर्व में कितने रहिस्यों को छिपाई हुए है ये कोई नहीं चालता और इस वीडियो में हम आपको पृत्वी से चुड़ी ऐसी बाते बताने वाले हैं जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा तो आई ये जानते हैं इनके बारे में अब मैं आपसे पूछूँगा कि एक दिन में कितने घंटे होते हैं तो आप कहेंगे कि भाईया 24 घंटे होते हैं ये तो साधरन सा सवाल है लेकिन दोस्तों हमेशा से ऐसा नहीं था आज से करीब 6 करोड साल पहले एक दिन में सिर्फ 21 घंटे और 54 मिनट ही हुआ करते थे दरसल चंद्रमा, सूरज और दूसरे ग्रहों के गुरुत्वा करशन से समुद्र में आने वाले जुआर भातों के कारण पृत्वी के कक्षा में थोड़ा बहुत बदलावाता रहता है और हर 100 साल में एक दिन का समय एक दशनलोग साथ मिली सेकंड कम होता जाता है 9. बढ़ती गर्मी दोस्तों, प्रित्वी पर गर्मी लगातार बढ़ती ही जा रही है वे ज्यानिक मानते हैं कि आज से करीब 100 करोड साल बाद हमारा सूरे आज से 10 प्रतिशत जादा चमकदार और गर्म होगा 400 करोड साल बाद गर्मी इतनी बढ़ जाएगी कि समुत्र का पानी भाप में बदल जाएगा 7. साथ सो करोड साल बाद प्रित्वी मंगल ग्रह की तरह एक बड़े रेगिस्तान में बदल जाएगा और सूरे इतना भयानक रूप ले चुका होगा कि शायद मर्किरी, वीनस और हमारा चंद्रमा भी खत्म हो चुका होगा 8. प्रित्वी पूरी गोल नहीं है बच्पन से हमें पढ़ाया गया है कि प्रित्वी गोल है लेकिन दोस्तों आपको शायद नहीं पता होगा कि प्रित्वी पूरी तरह से गोल नहीं है ये अपने ध्रोवों पर थोड़ी चप्टी है या कह सकते हैं कि बीच में थोड़ी ज्यादा ही गोल है दरसल घूम धे रेखा की योर प्रित्वी अपनी कक्षा पर इतनी गती से घूमती है कि प्रित्वी का आकार ऐसा हो गया है जैसे एक गेंद को जोड से मारा गया हो इस विशेश आकार को जियोईट कहते हैं दोस्तों कि आपको पता है माउंट एवरेस प्रित्वी का सबसे उचा परवत है क्योंकि परवतों की उचाई समुदरी स्तर से नापी जाती है अगर हम प्रित्वी के गर्भ से परवत से उचाई नापें तो इकवड़ोर का माउंट चिम्बो राजो सबसे मुचा परवत है साथ सबसे लंबी परवत श्रंकला दोस्तों कि आपको पता है कि दुनिया की सबसे लंबी परवत श्रंकला कौन सी है आप में से ज्यादा तर लोगों का जवाब एंडीज परवच रंकला होका लेकिन ऐसा नहीं है असल में दुनिया के सबसे लंबी परवच रंकला का सिर्फ दस प्रतिशत भाग ही हमें दिखता है और बाकी भाग समुद्र की गहराईयों में है इसे हम Mid-Ocean Ridge System के नाम से जानते हैं 1950 में किये गए एक सर्वे के नुसार इसकी लंबाई 80,000 किलोमीटर है और ये एंडीज परवच रंकला से 20 गुना ज्यादा लंबी है जैसा कि आप जानता ही होंगे कि प्रत्वी के ध्रोग भी एक प्राकृतिक चुंबक की दरहा काम करती है वेग्यानिकों का मानना है कि प्रत्वी अपनी चुंबकिये दिशाओं को पलटता रहता है और आने वाले समय में भी ऐसा होगा लेकिन दोस्तों, चिंता करने की बात नहीं है क्योंकि इसका हम पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ने वाला हाँ, बस दुनिया के सभी कमपस बिगड़ जाएंगे लेकिन परिशानी तो डॉल्फिन और वेल मचली को काफी होगी क्योंकि वो तो इन चुंबकिये तरंगों से ही अपना रास्ता खोचती है आप क्या सोचते हैं, क्या हमें ऐसे जीवों के लिए कुछ करना चाहिए वीडियो को लाइक करके अपनी सहमती प्रकट कर सकते हैं या नीचे कमेंट कर सकते हैं बाच, और समान ग्राविटी दोस्तों आप में से कई लोग ये समझते होंगे कि प्रित्वी पर हर जगा ग्राविटी या गुरित्वा करशन एक सही होता है आपको बता दूं कि यह सम बिलकुल भी नहीं है कैनडा का हटसन बे एक ऐसा ही उधारन है यहां की ग्राविटी प्रित्वी की दूसरी जगहों की तुल्ला में काफी कम है माना जाता है कि यहां पर प्रित्वी के गर्प और सतह के बीच परियाप्त द्रवेमान नहीं है जिसके कारण यहां की ग्राविटी कम है सन 2009 में अंतरिक्ष में भेजी गई एक सैटलाइट से प्रित्वी की अलग-अलग जगहों की ग्राविटी ना पी गई थी जिसमें इस जगह के बारे में पता चला था वैसे प्रित्वी पर ये एकलोती ऐसी जगह नहीं है बलकि बहुत सी जगहों पर ग्राविटी की ऐसी अन्यमित्ताएं पाई गई है दोस्तों आज प्रित्वी पर साथ महधवीब हैं लेकिन आज से करीब तीन करोड साल पहले ये सभी महधवीब एक ही थे मतलब प्रित्वी पर जमीन का एक टुकड़ा था जिसे हम पैंजिया के नाम से जानते थे ये उसमें प्रित्वी के एक तेहाई भाग में फैला हुआ था बाद में करीब एक करोड पच्चतर लाक साल पहले प्रित्वी की टेक्टॉनिक प्लेट्स में हुई हलचल के कारण धीरे धीरे सभी महधवीब अलग-अलग हो गए भू वग्यानिकों के माने तो आज से करीब धाई करोड सालों के बाद सारे महधवीब एक बार फिर से जुड़ जाएंगे और एक बार फिर से पेंजिया का निर्मान होगा जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना वग्यानिकों ने जमीन से करीब 660 किलोमीटर नीचे एक छिपा हुआ समुद्र होने की बात की है माना जा रहा है कि समुद्र में प्रित्वी के सथा पर मौझूद सभी समुद्रों से तीन गुना ज्यादा पानी है ये पानी लिक्विड नहीं है बलकि एक बड़ी सी नीली चटान के रूप में है जिसे रिंग वुडाइट नाम दिया गया है कुछ विग्यानिक तो ये भी मानते हैं कि आज जो समुद्र प्रित्वी के सतह पर मौझूद है वो भी पहले जमीन के अंदर कुछ इसी तरह थे लेकिन वो बाद में भागौलिक गतिविधियों के कारण सतह पर आ गए दो पहले प्रित्वी बैंगनी थी अब आप कहेंगे भई ये तो जादा हो रहा है डाविन कहते हैं कि हम बंदर थे और अब प्रित्वी को भी बैंगनी कर दिया लेकिन दोस्तों कुछ खगोलिय जीव विग्यानिकों की माने तो ये पूरी दरह सत्ते है दरसल प्रित्वी पर पाए जाने वाले शिरुवाती चीफ क्लोरोफिल की जगह बैंगनी रंग की एक रसायन का इस्तिमाल करके सूरे की किरणों की साहेता से भोजन मनाया करते थे इस रसायन को रेचिनल नाम दिया गया है इस कारण हमारे क्रह का रंग भी बैंगनी था लेकिन बाद में जो पेड़ पौधे प्रित्वी पर हुए भी अपना भोजन मनाने के लिए क्लोरोफिल का इस्तिमाल करते थे हरे रंग का क्लोरोफिल बैंगनी रंग से ज्यादा सूरे के प्रकाश को सोक सकता है और इसके ये ज्यादा कारगर साबित हुआ एक प्रित्वी पर जीवन की शुरुआत कैसे हुई प्रित्वी पर लाखों और करोडों प्रजातियों के जीव रहते हैं लेकिन उनमें से सबसे बुधिमान जीव यानि की हम इनसान अभी तक ये बता नहीं लगा सके कि हम इस प्रित्वी पर आये कहां से कुछ विग्यानिकों कमानना है कि प्रित्वी के सभी जीव जन्तू उन मॉलिक्यूल से बने हैं जो प्रित्वी पर उसमें मौजूद थे ये अणू या मॉलिक्यूल अपने आपको दोहरा सकते थे जैसे कि डिने होता है लेकिन ही मॉलिक्यूल स्प्रित्वी पर ही बने या ब्रहमान में दूर किसी ग्रह से आये ये अभी तक भी साफ नहीं है वैसे ज्यादतर वैग्यानिकों का तो ये ही दावा है कि ये मॉलिक्यूल स्प्रित्वी के निर्मान की साथ ही बने थे और हम कोई एलियन नहीं है तो दोस्तों ये थी प्रित्वी से जुड़ी दस दिल्चस्प बातें तो कौन कौन सी बातें आप पहले से जानते थे और आज आपको क्या क्या नया जानने को मिला हमें कमेंट करके जरूर बताए और ऐसे ही दिल्चस्प बातें जानते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पिल्कुल न भूले